यार जब जिन्दगी में कोई एक लड़की मिल जाती है तो कितना अच्छा लगता है जब सब कुछ छोड़ कर देरात तक उस लड़की से बात होती है तो कितना अच्छा लगता है जब अपने ममी पापा के प्यार को छोड़ कर उस लड़की से प्यार करते हैं तो कितना अच्छा लगता है जब अपने ममी पापा की बातों को इगनोर करके उस लड़की की बातों को मानते हैं तो कितना अच्छा लगता है जब अपना भाई बहन पापा ममी को छोड़कर उस लड़की के पीछे समय गुजारते हैं तो कितना अच्छा लगता है जब अपना दोस्त भाई पापा ममी के कॉल को रिजेक्ट करके उस लड़की के कॉल को रिशिव करते हैं तो कितना अच्छा लगता है दोस्त अच्छा लगेगा जब तुम अपनी पढ़ाई को छोड़कर उस लड़की पर ध्यान दोगे तो अच्छा लगेगा जब उस लड़की के पिछे रते रते तुम्हारा सारा टाइम बरबाद हो जाएगा तो अच्छा लगेगा और दर्द और प्यार दोनों सहने के बाद में भी तुम्हारा अंत में ब्रेक अप हो जाएगा न तो अच्छा लगेगा जब तुम फिलिंग हैपी वाले स्टेटस को छोड़कर वो सैड वाले स्टेटस लगाएगा तो अच्छा होगा ऐसा वाला कितना अच्छा लगेगा ना कि तुम उनको दिन रात पुछते हो जिनके लिए तुम्हारा भविस सायद ना हो और अगर तुम ऐसी परिस्थिती में हो तो ये बात जान लो मेरी ये बात तुमको बुरी लग रही होगी लेकिन जिन्दगी बदल देगी अगर समझ गए तो मेरे दोस्त अगर तुम चाहते हो कि जिन्दगी में तुम उसको सारी खुशियां दो जो तुमने उसे वादा किया है तो अभी तुमको अपनी लाइफ से उसको हटाना होगा हो सकता है कि आज जिन्दगी में तुम उनको सबसे important मनते होंगे लेकिन अपनी जिन्दगी में अपनी काम को important दो अगर एक तरफ तुम्हारा काम है और दूसरी तरफ वो तो तुमें उसको नहीं अपने काम को चुनना होगा जिसमें तुम दोनों के जिन्दगी समर सके क्योंकि अगर आज तुम उनको ज़्यादा important दोगे न तो पूरी जिन्दगी काम के पीछे भागाओगे तो पूरी जिन्दगी नरक से भी बत्तर हो जाएगी अगर आज पूरी जिन्दगी बावु सोना करते रहे न तो पूरी जिन्दगी बावु सोना कहने के लिए तरस जाओगे तो हमेशा दिल की ही नहीं कभी कभी दिमाग की भी सुन लिया करो क्योंकि दिल वो फैसला करता है जिसमें आपको आज मजा आए और दिमाग वो फैसला करता है जिसमें आपको फ्यूचर में और अगर इस वीडियो की वज़ा से तुम्हारे अंदर आग लगी हो जिन्दिगी में कुछ करने की आगे बढ़ने की ना तो अभी चैनल को सब्सक्राइब करो और वेल आइकन को फ्रेस करो क्योंकि एसी मोटिवेशन वीडियो आप से कभी भी मिसना हो पाए झाल